गुड मॉर्निंग डियर स्टूदेंट्स हुव आर यू प्यारे बच्चों नमस्कार आप कैसे हो इस्टे होम इस्टे से बीएपी घर में रहिए सुरक्षेतर ये प्रसंद रहिए तूड़े आई एम गुएंग टू टीच यू इंगलेस रीडर क्लास सेवेंट लेसं थ्री संजे दे ब्रेव बॉय आज मैं आपको इंगलेस रीडर के अच्छा सप्टम में लेसं थ्री संजे दे ब्रेव बॉय को पढ़ाने जा रहा हूँ ये एक बहुत ही अच्छी काहनी है एक ऐसे बच्चे की जिसका पैर दुरगट ना में खराब हो गया था लेकिन बड़ा साइसी था फिर भी उसके साथी उसके उपे एक्छा करते थे इसलिए पुगा की स्कूल जाने में परिसान होता था लेकिन उसकी मां ने उसको बहुत ही आंगे बढ़ाया और उसके एक बिसेज गुणने उसे बहुत लोगों की प्रसंजा का पातर बनाया So, listen to me carefully Mother, wake up Sanjay, Sanjay जागो, you are getting late, present continuous tense, तुम, तुम्हें देर हो रही है, Sanjay Mother, Sanjay कहता है, Ma, I don't want present independence का negative, I do not want to go to school, Ma, मैं इसकूल नहीं जाना चाहता हूँ Mother कहती है, Why Sanjay, क्यों Sanjay, Sanjay, तुम इसकूल क्यों नहीं जाना चाहते हो, तो Sanjay कारण बताता है, I feel neglected Ma Ma, मैं इसकूल मैंसूस करता हूँ, My school meds do not, don't like my company, don't mean do not, मेरे इसकूल के साथी, मेरा साथ पसंद नहीं करते हैं Mother कहती है, My dear child, मेरे प्यारे बच्चे, you are a strong boy, तुम एक मजबूत बच्चे हो, लड़के हो, don't lose heart, निरास मत हो, अंतर मन से डरो मत, घवडाव मत, You have so many good qualities, good means, अच्ची qualities means, गुण, तुमारे अंदर बहुत अच्छे गुण हैं, a day will come, future and reference, एक दिन आएगा, when everyone will praise you, जब प्रतेक ब्यक्टी तुमारी प्रसंसा करेगा, संजय हाप, heartedly, अधूरे मन से, ओके मा, ओके मा, आई सेल, कॉमा, लगा है, A-S-H-A-L-L, W-I-L-L, I shall go, मैं जाओंगा, संजय, walked slowly to the school, walked means, चलता है, slowly means, धिरे-धिरे, संजय इस्कूल की ओर धिरे-धिरे गया, As he entered the school, जैसे ही उसने विद्याले में प्रवेश किया, he totard, totard, वो लड़ खडाया, and fell down, और नीचे गिर पड़ा, He noticed, उसने ध्यान दिया, that the children were staring at him, staring means, घूर कर, उसने ध्यान दिया कि बच्चे उसको घूर कर देख रहे थे, Suddenly, they burst into laughter, अचानक ही, बे उसकी उपर हस पड़े, He thought of his mother's bird, उसने अपने मा के सब्दों की बारे में सोचा, he chinned up and went into the class, उसने कठनाई में प्रसुनता पूरवक, सोचा और आंगे, कच्छा में चला गया, During the break, मध्यांतर में, he tried to talk to Amit, Tried is the second form of try, उसने Amit से बात करने की कोशिस की, Who sat beside him, Sat is the second form of sit, जो उसके बगल में बैठा था, Your watch is very nice, Amit, तुमारी घड़ी बहुत सुन्दर है, He said, he means Sanjay, कोई बोला, but Amit turned away towards Vipin, लेकिन, Amit विपिन की ओर मुड़ गया, towards me sore, Amit pretended, Pretended means बहाना बनाया, not to have heard him, Amit ने ऐसा बहाना बनाया, जैसे कि उसने उसकी बात सुनी ही ना हो, Sanjay moved closer to Amit, Sanjay, Amit के अधिक निकट पहुँच गया, so that he could be hardily, ताकि वह आसानी से उसकी कई भी बात को सुन ले, Sanjay, Hey Amit, अरे Amit, which is your favorite game, favorite misprie, तुमारा प्यारा खेल क्या है, do you like swimming, क्या तुम तैरना पसंद करते हो, Amit, without looking at him, बिना उसकी ओर देखे हुए, Amit ने कहा, Yes, हाँ, I like swimming, मुझे तैरना पसंद है, Sanjay कहने लगा, I also like swimming, मुझे भी तैरना पसंद है, मैं भी तैरना पसंद करता हूँ, Suddenly, every one stopped talking, अचानक सभी ने बाते करना बंद कर दी, and looked at him, और उसकी ओर देखने लगे, अरुन, in disbelief, in disbelief, अब इस्वास के साथ, अब इस्वास से, Do you know how to swim, क्या तुम तैरना जानते हो, All the students started laughing, सभी विद्यारतियों ने हजना प्रारंब कर दिया, So, dear students, Read this paragraph carefully, And write in rough copy, Thank you.